रात का समय था। शर्मिला दुल्हन के लिबास में अपने बिस्तर पर बैठी हुई थी। लाल रंग के शादी के जोड़े में वो बला की खूबसूरत लग रही थी। तभी दिवाकर कमरे में दाखिल हुआ। शर्मिला का चेहरा उसे देखकर शर्म से लाल हो गया। दिवाकर ने शेरवानी पहन रखी थी। वो भी स्मार्ट दिख रहा था। हालाँकि अंदर से वो भी थोड़ा नर्वस था। वो शर्मिला के पास जाकर बैठ गया।
आप बहुत ही खूबसूरत हैं।
आप भी तो काफ़ी हैंडसम है। ये कहकर शर्मिला ने दिवाकर के हाथों पर अपना हाथ रख दिया। दिवाकर का दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा।
मैं सच में बहुत लकी हूँ कि मुझे आप जैसी पत्नी मिली।
अरे, ये बार बार आप कहकर मुझे पराया क्यों बना रहे हैं? तुम बोलिए ना, तुम। ये कहकर शर्मिला ने पास रखा दूध का गिलास दिवाकर को दिया और धीरे से अपनी एक आँख दबा दी। दिवाकर के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। उसने एक ही झटके में पूरा का पूरा गिलास खाली कर दिया। क्या बात है, बहुत जल्दी है आपको।
अब तुम्हारी जैसी सुंदर परी सामने हो तो जल्दी तो होगी ही।
ये कहकर दिवाकर ने शर्मिला को गले लगाना चाहा, लेकिन अचानक उसे सब कुछ धुंधला सा दिखने लगा।
अरे ये ये मुझे क्या हो रहा है? मुझे सब कुछ धुंधला क्यों दिख रहा है?
धुंधला? क्यों?
पता नहीं शर्मिला।
मुझे तो डर लग रहा है जी, डॉक्टर को बुलाऊं क्या?
डॉक्टर।
वो अपनी बात खत्म भी नहीं कर पाया था कि वहीं बिस्तर पर बेहोश होकर गिर पड़ा। दिवाकर दिवाकर! अगली सुबह जब दिवाकर की नींद खुली तो शर्मिला उसके पास नहीं थी।
शर्मिला शर्मिला!
वो बिस्तर से उठा और शर्मिला को ढूँढने दूसरे कमरे में गया, लेकिन ना तो शर्मिला मिली और ना ही शर्मिला का सामान। यही नहीं, घर से सारी कीमती चीज़ें भी गायब थी। उसे समझ ही नहीं आ रहा था कि ये सब हो क्या गया।
आखिर शर्मिला कहाँ चली गई? और घर का सारा सामान वो कहाँ गायब हो गया? कहीं शर्मिला ही तो वो सब लेकर नहीं चली गई।
दिवाकर सिर पकड़कर बैठ गया। वो अक्सर ऐसी लुटेरी दुल्हनों की कहानी सुना करता था जो शादी के अगले ही दिन अपने पति और उसके परिवार वालों को नींद की गोली खिलाकर सारा सामान लेकर भाग जाया करती थी। दिवाकर खुद एक दिन इसका शिकार हो जाएगा उसे पता नहीं था, लेकिन अब वो क्या ही कर सकता था, क्योंकि वो लुट तो चुका ही था।
क्या भगवान, कैसी किस्मत बनाई है आपने मेरी। मेरे साथ कोई रहता ही नहीं है। सात साल का था, तभी माँ और पिता दोनों आपके पास चले गए। कई सालों तक ज़िंदगी अकेले ही काटी और आज जब शादी हुई तो लड़की फरार।
दिवाकर दिल का बहुत अच्छा लड़का था। माँ पिता की मृत्यु के बाद उसने खुद से होटलों में काम किया और अपनी पढ़ाई पूरी करके सरकारी नौकरी में लगा। वो दूसरों की मदद करने में भी हमेशा आगे रहता था, लेकिन आज उसके साथ हुए इस धोखे ने उसे भीतर तक झिझोड़ कर रख दिया। इस घटना के छह महीने बाद की बात है। दिवाकर एक रात ऑफ़िस से घर को लौट रहा था, तभी उसकी मुलाकात नैना से हुई। नैना काफ़ी देर से अपनी बस का इंतज़ार कर रही थी, लेकिन उस दिन शहर में किसी कारणवश सारी गाड़ियों की हड़ताल हो गई। उसने जब दिवाकर को अपनी बाइक से आते देखा तो उससे लिफ्ट मांगी। I am sorry to से क्या आप मेरी मदद करेंगे?
मदद? कैसी मदद बोलिए ना।
देखिए, आज शहर में हड़ताल है। मैं काफ़ी देर से बस या टैक्सी का इंतज़ार कर रही हूँ, लेकिन हड़ताल की वजह से कोई गाड़ी चल ही नहीं रही है। प्लीज़ आप मुझे मेरे घर छोड़ देंगे, आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। दिवाकर ने उसे बाइक पर बैठने को कहा और
बोलिए मैम, कहाँ ड्रॉप करना है?
मैम नहीं, नैना नैना नाम है मेरा, मुझे करोल बाग जाना है। दिवाकर की बाइक करोल बाग की ओर चल पड़ी। आधे घंटे बाद दिवाकर करोल बाग पहुँच गया। एक घर के पास नैना ने बाइक रोकने के लिए कहा, thanks a lot, यही मेरा घर है। बाय the way, आपका क्या नाम है?
दिवाकर।
आप बुरा न माने तो क्या आप अपना नंबर मुझे दे सकते हैं?
नंबर लेकिन क्यों?
अ, अगर कोई प्रॉब्लम है तो फिर रहने दीजिए।
अरे नहीं नहीं, प्रॉब्लम क्या होगी? मेरा नंबर है nine eight double one.
Diwakar ने अपना नंबर नैना को दिया और फिर वो अपने घर की ओर चल पड़ा। उसी रात की बात है, दिवाकर गहरी नींद में सोया हुआ था। तभी उसके मोबाइल फ़ोन की घंटी बजी। पहले तो उसे पता नहीं चला, लेकिन बार बार घंटी बजने से उसकी नींद खुल गई। उसने फ़ोन उठाया और, हेलो, दिवाकर?
हाँ जी, मैं दिवाकर बोल रहा हूँ, आप कौन?
इतनी जल्दी भूल गए, आप बड़े भुलक्कड़ किस्म के लगते हो।
और जी सच कहिए तो मुझे बिल्कुल भी याद नहीं आ रहा है। आप कौन हैं? क्या हम पहले मिल चुके हैं?
जी, पहले मिल चुके हैं, आज शाम को ही, और उस पहली मुलाकात में ही आपकी सादगी ने मेरा दिल चुरा लिया है। मैं नैना बोल रही हूँ, जिसे शाम को आपने लिफ्ट दी थी। उसके बाद दोनों घंटों बातें करते रहे। न दिवाकर को यह एहसास हुआ और न ही नैना को कि बातें करते करते सुबह हो गई है। दिवाकर और नैना अब लगभग हर दिन मिलने लगे। फिर एक दिन दोनों को लगा कि वे एक दूसरे के बिना जी नहीं सकते और दोनों ने शादी कर ली। सुहागरात की बात है।
आज तुम्हें दुल्हन के जोड़े में इस तरह देख रहा हूँ तो मुझे मेरी वो पहली शादी याद आ रही है, जिसमें धोखा खाने के बाद मैं अंदर तक टूट गया था।
तुम भी न दिवाकर, बुरी बातों को बार बार याद नहीं किया जाता, उसे भूल जाया जाता है। अभी तो बस ये याद रखो कि मुझे बहुत प्यार करना है तुम्हें, बहुत सारी रात। ये कहकर नैना ने दिवाकर की ओर दूध का गिलास बढ़ा दिया। दिवाकर ने एक ही सांस में दूध का गिलास खाली कर दिया, लेकिन उसके कुछ देर बाद ही।
अरे, मेरी आँखों के आगे अंधेरा क्यों छा रहा है? मुझे मुझे क्या हो रहा है, नैना?
पता नहीं दिवाकर, अगले सुबह फिर से वही कहानी दोहराई गई। नैना घर में नहीं थी और एक बार फिर दिवाकर के घर से कई कीमती चीज़ों समेत बहुत सारा कैश गायब था। दिवाकर एक बार फिर लुटेरी दुल्हन का शिकार बन गया था। इस घटना के बाद दो बार और उसके साथ ऐसी घटना घटी। कुल मिलाकर चार बार वो लुटेरी दुल्हन के झांसे में आ गया। इसका असर दिवाकर पर यह हुआ कि वो लड़कियों से डरने लगा। उसे हर लड़की अब लुटेरी नज़र आने लगी। एक दिन की बात है, वो रात का खाना खाते हुए टीवी देख रहा था, तभी हम अपने दर्शकों को बताना चाहते हैं कि पिछले कई महीने से जिन लुटेरी दुल्हनों ने अपना आतंक मचा रखा है, वे सभी के सभी आपस में बहने हैं। ये कुल मिलाकर पाँच बहनें हैं, जिनमें से चार को पुलिस ने आज गिरफ़्तार कर लिया है, एक अभी भी फरार है।
उसके बाद न्यूज़ के एंकर ने एक एक करके चारों का चेहरा दिखाया। ये सभी वही लड़कियाँ थीं जिन्होंने दिवाकर को धोखा दिया था।
पता नहीं क्या मिलता है इन्हें ये सब करके,
किसी का विश्वास तोड़ के ये तो अपना काम कर जाती हैं, लेकिन जिनको ये धोखा देती हैं, उनके दिल पर क्या गुजरती होगी ये क्या जाने, ये क्या जाने।
ये सोचते सोचते दिवाकर की आँखों में आँसू आ गए।
भगवान करे।
इनकी वो पाँचों बहन भी पकड़ा जाए, नहीं तो अगर ये जेल की सलाखों के बाहर रहेंगी तो किसी ना किसी को धोखा देंगी, किसी ना किसी के दिल के साथ खेलेंगी।
इस घटना के कुछ दिनों बाद की बात है। दिवाकर हमेशा की तरह शाम को घर लौट रहा था। तभी उसकी नज़र सड़क किनारे भीड़ पर गई। उसने अपनी बाइक रोकी और वहाँ गया तो देखा कि एक बहुत ही सुंदर सी लड़की घायल अवस्था में वहाँ पड़ी है। सभी लोग उसे देख तो रहे थे, लेकिन कोई उसकी मदद नहीं कर रहा था।
अरे भाई साहब, ये लड़की बुरी तरह घायल है, इसे अस्पताल ले जाना होगा। हाँ तो ले जाओ ना, हमें क्या बोल रहा है, देख नहीं रहा पुलिस केस है, फालतू में पुलिस हमें डंडा करेगी।
दिवाकर को उस आदमी पर गुस्सा तो आया, लेकिन वो क्या करता? उसने किसी तरह उस लड़की को गोद में उठाया और अपनी बाइक के आगे बिठाया और अस्पताल ले गया। वहाँ उसकी हालत को देखकर डॉक्टर ने उसे आईसीयू में एडमिट कर लिया और ये बोला कि
देखिए, इसका बहुत सारा खून बह गया है, इसे ब्लड चढ़ाना होगा। आप जल्दी से ब्लड का इंतज़ाम करिए, नहीं तो कुछ भी हो सकता है।
दिवाकर ने खुद अपना ब्लड देकर उस लड़की की जान बचाई। जब वो लड़की अस्पताल से डिस्चार्ज होकर जाने लगी तो उसने दिवाकर का शुक्रिया तो अदा किया ही, साथ ही ये कहा कि आप जैसे लोग दुनिया में बहुत ही कम होते हैं, जो किसी गैर के लिए अपनी जान खतरे में डाल देते हैं, दूसरों की हद से अधिक मदद करते हैं। मैं किस मुँह से आपका शुक्रिया अदा करूँ?
मैंने अपना फ़र्ज़ निभाया है, बस और कुछ नहीं।
काश सभी आपकी तरफ़ फ़र्ज़ निभाते। कुछ दिनों के बाद की बात है, दिवाकर ऑफ़िस से लौट रहा था तो उसे फिर से वही लड़की जिसका नाम रश्मि था वो मिली। मैं आपका पता लगा लगा कर परेशान हो गई, लेकिन आपका कुछ पता ही नहीं चला। लेकिन आज देखिए, शायद भगवान को मुझ पर दया आ गई और उन्होंने आपसे मिलवा दिया।
लेकिन आप मुझे ढूंढ क्यों रही हैं?
आपसे प्यार का इजहार करने, आपसे शादी की बात करने।
देखिए, आपको जो कहना है कहिए, पर शादी की बात मत कहिए।
उसके बाद दिवाकर ने अपनी पूरी कहानी उसे सुनाई। उसे सुनकर उस लड़की की आँखों में आँसू आ गए। हमें माफ़ कर दीजिए, हमें नहीं पता था कि हम जो करते हैं उसका असर दूसरों पर क्या होता है।
मैं समझा नहीं।
हम पाँच बहनें हैं और हम कई सालों से अपनी ज़िंदगी चलाने के लिए ये करते हैं, लेकिन अब मुझे एहसास हुआ कि दूसरों का दिल दुखाकर कभी खुश नहीं रहा जा सकता। आप मेरी बहनों को माफ़ कर दीजिए। मैं वादा करती हूँ, मैं आपको धोखा नहीं दूँगी, मैं आपका साथ दूँगी। दिवाकर को पहले तो डर लगा, लेकिन फिर उसने उससे शादी कर ली। आज पाँच साल हो चुके हैं उनकी शादी को। दोनों खुशी खुशी रह रहे हैं।
उस भीड़ भाड़ वाली सड़क पर एकदम से जैसे सब कुछ थम सा गया था। एक औरत जिसका नाम सुलेखा था, वो बदहवास सी सड़क पर भागे जा रही थी। उसके गोद में एक छोटी सी बच्ची भी थी और हाथ में एक बड़ा सा चाकू भी। सुलेखा को जरा भी फ़िक्र नहीं थी कि सड़क पर इतनी सारी गाड़ियाँ फुल स्पीड में भागी जा रही थी। उसे तो बस कहीं पहुँचना था। मैंने कुछ गलत नहीं किया है। जो किया है सही किया है। अगर ये नहीं करती तो फिर न जाने क्या होता। भागते भागते वो पुलिस स्टेशन पहुँची। उसकी बदहवास हालत देखकर वहाँ भी सभी उसे घूर रहे थे। इंस्पेक्टर साहब कहाँ हैं? मुझे उनसे मिलना है। मुझे उन्हें कुछ ज़रूरी बात बतानी है।
वो वो अंदर है ऑफ़िस में।
पुलिस वाले सुलेखा को लेकर इंस्पेक्टर अर्जुन के ऑफ़िस में गए। सर सर मुझे गिरफ़्तार कर लीजिए। मैंने एक राक्षस का संहार इस चाकू से किया है।
संघार या मर्डर? मर्डर किया है आपने?
मर्डर नहीं सर, संहार संहार किया है मैंने। सुलेखा एक स्कूल में टीचर थी। एक साल पहले तक उसके जीवन में सब कुछ ठीक था, लेकिन एक शाम की बात है, जब सुलेखा अपने पति विवेक के साथ हॉस्पिटल से आ रही थी।
बस दस दिन और सुलेखा, फिर एक नन्हा मुन्ना बच्चा या बच्ची हमारे घर आएगी, जो तुम्हें मम्मी और मुझे पापा बुलाएगी।
हाँ मुझे भी उस पल का इंतज़ार है विवेक। दोनों टैक्सी में बैठे बातें करते हुए आ रहे थे, तभी अचानक उनकी टैक्सी को पीछे से आ रहे ट्रक ने जोरदार टक्कर मार दी। वे कुछ समझ पाते उसके पहले ही सुलेखा और विवेक के जीवन पर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा। ड्राइवर और विवेक की मौत मौके पर ही हो गई। ट्रक की टक्कर से टैक्सी में आग भी लग गई। आ आ आ, बचाओ बचाओ! किसी तरह सुलेखा बाहर तो निकल गई, लेकिन वो बुरी तरह घायल हो गई थी। लोगों ने उसे तुरंत अस्पताल पहुँचाया। डॉक्टरों ने उसकी हालत देखकर उसे तुरंत आईसीयू में शिफ्ट कर दिया। अस्पताल के आईसीयू में ही सुलेखा ने एक बेटी को जन्म दिया, क्योंकि अगर डॉक्टर ऑपरेशन करके बच्चा नहीं निकालते तो दोनों की मौत हो जाती। <laughs> सब कुछ खत्म हो गया, सब कुछ। कितना इंतज़ार था विवेक को बच्चे का, लेकिन अब वही चला गया, हमेशा हमेशा के लिए। <laughs> विवेक के जाने के बाद सुलेखा पूरी तरह टूट गई थी, लेकिन उसे जीना तो था ना अपनी छोटी सी बच्ची के लिए, विवेक की आखिरी निशानी के लिए। नौकरी तो वो करती थी, इसलिए कोई आर्थिक दिक्कत तो उसे नहीं थी, लेकिन उसे जो सबसे बड़ी दिक्कत थी उसका नाम था संग्राम सिंह।
अरे मैडम, आज आपका चेहरा कुछ मुरझाया मुरझाया क्यों लग रहा है? देखिए, फूल हँसते हुए अच्छे लगते हैं, उन पर यह उदासी अच्छी नहीं लगती।
फूल? ये आप क्या कह रहे हैं सर?
अरे मैम, आप बुरा मत मानिए। फूल से मेरा मतलब है कि इंसान को हमेशा हँसते खेलते रहना चाहिए। उदासी से किसका भला होता है?
संग्राम सिंह सुलेखा के स्कूल में ही स्पोर्ट्स टीचर था। सुलेखा का पति जब जीवित था तब भी वो उसके ऊपर डोरे डालने की कोशिश करता था, और अब तो विवेक इस दुनिया में था नहीं तो उसे पूरी छूट मिल गई थी। एक दिन तो वो रात को सुलेखा के घर पहुँचा।
अरे सर, आप इतनी रात को?
<laughs> वो क्या है ना कि इधर से गुजर रहा था तो सोचा आपसे मिल लूँ। बच्चे सो गई क्या?
जी अभी अभी सोई है।
<laughs> बड़ा बुरा लगता है सुलेखा जी मुझे तो आपको देखकर।
क्यों सर, क्या हुआ? उसके बाद संग्राम सिंह ने मुँह में पान चबाते चबाते हुए कहा,
कितना अकेलापन लगता होगा ना आपको। भगवान भी ना कभी कभी बड़ी नाइंसाफी कर देता है। आप जैसी जवान इतनी खूबसूरत औरत को विधवा कर दिया।
सर जो भाग्य का लिखा है वो कैसे मिट सकता है?
भाग्य का लिखा नहीं मिट सकता, लेकिन ये अकेलापन तो मिट सकता है। सुलेखा जी, मैं जानता हूँ कि आप जवान हैं, खूबसूरत हैं। बहुत सारे आपके अरमान भी कभी कभी खूब ज़ोर मारते होंगे। देखिए, मुझसे क्या छिपाना? अगर किसी तरह की कोई ज़रूरत हो तो बेझिझक मुझे कहिए।
ये कहकर संग्राम सिंह ने सुलेखा का हाथ पकड़ लिया, जिसे सुलेखा ने तुरंत झटक दिया और गुस्से में बोली, ये क्या कर रहे हैं आप? हाँ क्या कर रहे हैं? शर्म नहीं आती आपको? अरे मैं विधवा हूँ, अपाहिज नहीं। एक मिनट में यहाँ से निकल जाइए, नहीं तो चप्पल निकाल कर इतना मारूँगी इतना मारूँगी कि सारी आशिकी मिट्टी में मिल जाएगी।
अरे सुलेखा जी, आप तो बुरा मान गई। देखिए, मैं जानता हूँ कि औरतें थोड़ी संकोची होती हैं, थोड़ी शर्मीली भी, इसलिए वो ये सब बातें खुलकर नहीं करती। इसलिए तो मैं खुलकर आपसे पूछ रहा हूँ, कोई ज़रूरत हो तो मुझे बोलिए।
ये कहकर संग्राम सिंह ने सुलेखा से एक बार फिर से बदतमीजी करने की कोशिश की। इस बार सुलेखा का सब्र जवाब दे गया और उसने उसे खींचकर थप्पड़ मार दिया। निकल निकल यहाँ से राक्षस, निकल, नहीं तो आज मैं तेरा वो हाल करूँगी कि तू अपना चेहरा देखने से भी डरेगा। सुलेखा ने संग्राम सिंह को भगा तो दिया, लेकिन संग्राम सिंह अपनी आदतों से बाज नहीं आया। वो कभी स्कूल में तो कभी स्कूल की कैंटीन में सुलेखा को परेशान करने की कोशिश करता।
अरे मैडम, आप कहाँ चल दी उठकर? आज तो आपकी तरह मस्त गुलाब जामुन बने हैं कैंटीन में। चलिए ना, दोनों साथ मिलकर खाते हैं।
देखिए सर, मैं नहीं चाहती कि यहाँ पर कोई तमाशा हो, इसलिए मुझसे दूर रहिए।
हाय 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 हाय, कितनी तीखी हैं आप। बिल्कुल मिर्ची जैसी। आपका स्वाद तो गजब होगा।
सुलेखा ने संग्राम सिंह की बातों पर कोई ध्यान नहीं दिया और कैंटीन से उठकर स्टाफ रूम में आ गई। क्यों? अरे क्यों चले गए विवेक मुझे अकेला छोड़कर? तुम क्यों चले गए? एक विधवा औरत का जीवन आसान नहीं है विवेक, आसान नहीं है। सुलेखा ने उस स्कूल से दूसरे स्कूल में ट्रांसफ़र लेने की बहुत कोशिश की, लेकिन उसका ट्रांसफ़र नहीं हुआ क्योंकि संग्राम सिंह की जान पहचान कुछ बड़े ताकतवर लोगों से थी। वो बार बार सुलेखा का ट्रांसफ़र रुकवा देते थे। सुलेखा बेचारी खून का घूंट पीकर नौकरी करती और संग्राम सिंह की बदतमीजी झेलती। एक दिन की बात है, सुलेखा क्लास में पढ़ा रही थी, तभी ग्यारहवीं क्लास की लड़की सीमा ने उससे शिकायत की कि मैम, मैं कल से स्कूल नहीं आऊँगी। लेकिन क्यों? अब तो पेपर होने वाले हैं। बस ऐसे ही मैम। ऐसे कैसे? कोई तो कारण होगा। तब सीमा ने सुलेखा को बताया कि Ma'am, sports teacher Sangram sir मेरे साथ ज़बरदस्ती करते हैं। मेरे साथ ही नहीं, कई और लड़कियों के साथ भी। कोई उनका विरोध करता है तो वो धमकी देते हैं कि वो अपनी पहुँच का इस्तेमाल करके फेल करवा देंगे या स्कूल से निकलवा देंगे। सीमा की बातों को सुनकर सुलेखा का दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा। तो स्कूल छोड़ने से इसका हल मिल जाएगा? हल लड़ने से मिलता है। चुनौती को खुद पर हावी होने देने से हार होती है। जीत नहीं। हिम्मत का हाथ थामे रहोगी तो दुनिया में कोई कुछ नहीं कर पाएगा। लेकिन अगर हार मान लोगी तो हर कोई दबाएगा। सुलेखा की बातों का सीमा पर ज़बरदस्त असर पड़ा। उसी दिन की बात है। संग्राम सिंह जब उससे ज़बरदस्ती करने की कोशिश कर रहा था तो सीमा ने उसके गाल पर जोरदार तमाचा मारा। सर, अपने नापाक हाथ पीछे रखिए, नहीं तो इसे तोड़ दूँगी।
तुम्हें पता नहीं है तुमने क्या किया है। अब देखो मैं क्या करता हूँ।
जो करना है कर लीजिए, लेकिन याद रखिए, जब नारी की आत्मा को चोट पहुँचती है ना तो फिर वो नागिन बन जाती है, नागिन। संग्राम सिंह को बाद में पता लगा कि सीमा की इस हरकत के पीछे सुलेखा का हाथ है। उसी ने उसे शह दिया था तो उसने ऐसा किया। ये जानकर संग्राम सिंह आग बबूला हो गया। उसने शराब के ठेके पर जाकर जमकर शराब पी और
सुलेखा मैम, आ रहा हूँ मैं आपकी सारी हेकड़ी निकालने।
शराब के नशे में संग्राम सिंह सुलेखा के घर पहुँच गया। तुम तुम फिर आ गए? चले जाओ यहाँ से, नहीं तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा।
आज मैं जाने नहीं, कुछ लेने आया हूँ और वो लेकर जाऊँगा।
ये कहकर उसने सुलेखा को पकड़ने की कोशिश की। सुलेखा भागती हुई किचन में गई और वहाँ पड़ा चाकू उठा लिया। दूर हटो हटो दूर, नहीं तो ये चाकू पेट के अंदर उतार दूँगी।
हाय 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 हाय, आप तो लक्ष्मी बाई बन गई, एकदम शेरनी टाइप। लेकिन वो क्या है ना कि आप शेरनी हैं तो हम शिकारी हैं, शिकारी, और आज आपका शिकार करके रहेंगे। <laughs>
ये कहकर संग्राम सिंह ने सुलेखा को पकड़ लिया। छोड़ो छोड़ो मुझे।
अरे छोड़ देंगे मैडम जी, पहले हमारी ख्वाहिश तो पूरी हो जाए।
ये कहकर संग्राम सिंह ने सुलेखा को अपनी ओर खींचा, लेकिन इस बार सुलेखा पूरी तरह तैयार थी। उसने चाकू को कसकर पकड़ा और उसके पेट में फूंक दिया। थोड़ी देर तड़पने के बाद संग्राम सिंह वहीं ढेर हो गया। सर, यही मेरी कहानी है। अब आप ही बताइए सर, एक राक्षस को मारना मर्डर है या संहार? इंस्पेक्टर के पास सुलेखा की बातों का कोई जवाब नहीं था। उसने सुलेखा को हिरासत में ले लिया। उस पर मुकदमा चला। अदालत में जज के सामने जब सारी कहानी आई तो उसने सुलेखा के जुर्म के लिए सिर्फ़ एक साल की सजा सुनाई। सुलेखा एक साल की सजा काटकर आज फिर से उसी स्कूल में बच्चियों को पढ़ा रही है।